फिर से आगया है कोरोना, घर पर रहने में ही है सब की भलाई, अब आपको मेडिकल स्टोर पर लंबी लाइन में नहीं लगना, बिग ब्लिस लेकर आएगा, दस मिनट में आपके घर पर दवाई, बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान नवश्कास, वाद आप सभी का बजारों की चाल के अंदर, मैं हूँ आपके साथ अकिले शाटी और बजारों की चाल में आप सब के लिए फिर से लेकर आगया हूँ, यहाँ पे क्रिशी फसल बजार का अपडेट जानेंगे कि शाओं के कालवाई सथ में क्रिशी फसलों का वादा बजार NCDX कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है और उस पर एक्सपर्ट्स की क्या रहे रहेगी, किस क्रिशी फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी आगे भविश्य में बनती नजर आ सकती है लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको बता दू कि भारत में ओमिक्रॉन के जो केसेज हैं लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं भारत में कोरोना के मामलों में दिन प्रते दिन इजाफा देखने को मिल रहे हैं हर एक राज्य में कोरोना के इस वक्त और इसी चक्कर में हम देखते हैं कि जब जब lockdown वाली इस परिस्थितियां पैदा होती हैं तब तब जो कारोबार है ठब पड़ जाता है कई राज्यों में पहले से ही कई पावंदिया लग चुकी है कि बाहर निकलने की अनुमती बहुती कम दी जा रही है विदेशों के अंदर भी देख रहे हैं जैसे जापान के टोक्यों में देख रहे हैं कि वहाँ पे हाई लेवल अलर्ट जारी कर दिया गया है कोरोना को लेकर, विदेशों के साथ सब भारत में भी देख रहे हैं कि कई पावंदिया देखने को मिल रही है, होटल सो ये, रेस्टरोंट सो ये, उनमें काफी जाद सकता ही चल रही है और इसी चक्कर में देखते हैं कि जब जब lockdown वाली परिस्थितिया आती हैं तब तब जो कारुबार है वो ठब होता नजर आता है तो अगर आपको भी अपने कारुबार के ठप होने की या बंध होने की lockdown में चिंता सता रही है तो अब आपको और चिंता करने की ज़रुत नहीं है आ गई है आपका कारुबार बचाने और उठाने के लिए My Big Bliss App आपको घर से बैठे बैठे अपनी दुकान चलाने का मौका दे रही है वो भी मुफ्त में आप मुफ्त में अपनी दुकान बचा भी सकते हैं lockdown में और अपनी सेल बढ़ा भी सकते हैं इसके लिए करना आपको बस छोटा से ये काम होगा सबसे पहले आपको फोन उठाना है और अपने मुवाइल फोन में My Big Bliss App को डाउनलोड कर लेना है My Big Bliss App को डाउनलोड करने के बाद आपको उस पर अपनी दुकान रेजिस्टर कर लेनी है जो की बिना एक पैसे के हो जाएगी आपको उसके लिए कोई पैसा खर्च नहीं करना है बिलकुल मुफ्त में आपकी दुकान का रेजिस्टरेशन होगा जब आपकी दुकान रेजिस्टर हो जाएगी तब आपके पास ओडर्स आने शुरू हो जाएगे और आपकी सेल बढ़नी स्टार्ट हो जाएगी शुरू हो जाएगी ज़रूरी नहीं कि आप पहले से कोई दुकान के वेपारी हो तभी आप इस एप के जरीए समान बेच सकते हैं अगर आप student हैं, employee हैं, housewife हैं या फिर अपना कोई नया start-up करना चाहरे हैं तब भी आप my big bliss app के जरीए जुड़ सकते हैं और ज़री नहीं कि किसी तरह का कोई company registration करना हो अगर आप ठेले पर फल सबजिया भी बेचते हैं तब भी आप my big bliss app के जरीए अपनी गरहा की बढ़ा सकते हैं इसी के साथ शुरुआत कर लेते हैं शाम के कारवाई सेथ में क्रिशी फजल बजार के अपडेट की सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम यह आप एक कैससीर से देखने की कैससीर का फरवरी वाइदा बासट सो चटिस पर ट्रेड करता नजर आ रहा है आज देखने हैं कि आज हफते के आगरी कारवाई दिन शुकरवार के दिन शाम की कारवाई सेथ में कैससीर के वाइदा बजार में शाम के कारवाई सेथ में अब जाकर कहीं कैससीर का जो वाइदा बजार है पहले से कुछ हल्की तेजी की और जादा नजर आया है कैसर सीड में हमने काफी समय से अठावन सो से उनसर सो तक के बीच में एक सीमी दैरे में कारवार होते हुए देखा था कीमतों में थोड़ा नर्मी भी आई थी लेकिन इससे जादा नीचे कीमते जाती नजर नहीं आई थी की इस बार कैसर का जो उत्पादन है पिछले तीन सालों में कम रह सकता है लब बग 15.98 लाग टन रह सकता है 15.98 लाग टन इस बार कैसर सीड का उत्पादन बताया जा रहा है जो की पिछले तीन सालों में सबसे कम है दूसरा जो quality बताई जा रही है कैसर की वो भी खराब बताई जा रही है क्योंकि इस बार हमने काफी जादा बे मौसम बरसात होते देखी है जिसकी वज़ा से कैसर की जो quality है वो प्रभावीत होई है इसी की वज़ा से हमने कैसे की कीमतों में गिरावट बनते देखी थी लेकिन आज देख रहे हैं कि निचले स्तरों से वाइदा कारुबार में खरीदारी भी निकल के सामने आ रही है वहीं फरवरी जनवरी खतम होने को है जनवरी का मद्धे आ चुका है फरवरी आने को है फरवरी के आगवन पे या फिर मद्धे तक हम देखेंगे कि कैसे की जो नई arrival है जो नई आवकिया है वो आने शुरू हो जाएंगी जिसकी वज़ा से बजाबर थोड़ा प्रेशर जुरूर पड़ता नज़र आएगा लेकिन अभी ओवरॉल शॉर्ट टम के लिए जो एक्सपर्ट बता रहे हैं कैसे सीड के अंदर वो पॉजिटी भी बता रहे हैं कि छोटी अबदी में कैसे सीड की कीमतों में तेजी देखने को मिल सकती है अगर कैसे सीड का वायदा वज़ार यहां से तेजी की ओर जाता है तो शॉर्ट टम में पैसर सो यानि सबसे पहले पोजिशनल बेसिस की बात की जाए तो पोजिशनल बेसिस पर कैसे सीड पैसर सीड पैसर सो के लेवल दिखा सकता है फिर पैसर सो के उपर अगर कैसर सीड स तो बिनौला खल का फरवरी वाइद देखने एकतिस सो। तैस पर ट्रेड करता नजर आ रहा है साथे तीन फीजदी की गिरावट है। कि बिनौला खल का वैदा बजार 3300 का लेवल तोड़ कर अब 3100 के उपर ट्रेड करता नजर आ रहा है और ऐसी आशंका है कि अभी बिनौला खल का वैदा बजार 31100 के नीचे कभी लेवल दिखा दे बिनौला खल में अभी यहाँ पर हो सकता है कि आने वाला कारोवारी सब्ता में गिरावट देखने को मिले क्या कि हम देख रहे हैं कि यहाँ से जो करेक्शन डियू थी अब वो यहाँ से थोड़ी गहराती नजर आ सकती है इस वक्त 3118 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है जो बुनियाद है वो तेज ही की ओर है बिनौरा खल की जैसे कि इस बार हमने कपास की उतपादन में कमी आते वे देखी है मंडियों में अच्छी क्वालिटी की कपास से कम देखने को मिल रही है क्योंकि इस बार कीटो का प्रॉको कपास की फसल पर ज़्यादा देखने को मिला और बेमौसम बारिश की वज़ा से कौटन की जो कपास की फसल थी वो खराब होती नज़र आई जिसकी वज़ा से कपास के वीजों में भी कमी है कपास की फसल में भी कमी है और जब कपास के वीजों में कमी रहेगी तो उसकी कमी का असर बिनौला खल के स्टॉक पर भी परता नजर आएगा और उसी की वज़ा से देख रहे हैं कि इस बार बिनौला खल की कमी थोड़ी देखी गई है वहीं इस बार दूद के उतपादन में भी कमी देखी गई है milk production ही दूद का जो production है उसमें भी कमी दर्च की गई है क्योंकि इस बार हमने देखा था कि लोगडॉन लग गया था और जो पशुचारा जो घास खिलाई जाती है पशुओं को उसकी कीमतों में बड़त देखने को मिलीती जब पशुओं के उपर निवेश कम किया जाएगा उनको पूरा प्रॉपर फीडिंग नहीं दी जाएगी तब दूद का जो उतपादन है कम ही देखने को मिलेगा और बिनौला खली एक मातर ऐसा प्रॉडक्ट है एक ऐसा उतपाद है जो पशुओं के अंदर दूद के फैट की मातर को और दूद की मातर को बढ़ा सकता है इसलिए जानकारो दौरा अभी हाल फिलाल में ऐसी अटकले लगाई जा रही है ऐसा हनुमार लगाए जा रहा है कि आगे भविश्य में डेरी सेक्टर और पोल्टरी सेक्टर से बिनौला खल की इंडस्ट्रियल डिमार्ड में थोड़ी तेजी देखने को मिल सकती है लेकिन हमने जब अभी बिनौला खल को 3400 तक के लेवल्स तक जाते हुए देखा था तब हमने देखा था कि उची कीमत पर बिनौला खल की जो खरीद फरोक्त थी वो थोड़ी कम हो गई थी क्योंकि जो बोल्टरी और डेरी उद्योग हैं उनकी लागत लगातार बढ़ती ही नजर आ रही थी जिसकी वजासे उन्होंने भी थोड़ी खरीद फरोक्त कम कर दी और सरकार ने भी इसके खल के उपर बोल दिया है कि खल को कोई जादा दिनों तक स्टॉक करके नहीं रख सकता है हमने इसकी खबर आपको पहले भी दे चुके हैं अभी ओवरोल रुजहान बिनौला खल की कीमतों में तेजी काई रहेगा इंडेस्ट्रिल डिमांड जानकार द्वारा अभी भी उठती नजर आ सकती है मिल्क पाउडर और दूद के कीमतों में भी बड़ोतरी देखने को मिल सकती है तो ओवरोल रुजहान बिनौला खल में तेजी काई है हमारे जो एक्सपर्ट है केडिया एडवाइजरी के डिरेक्टर अजे केडिया उनके मताबिक बिनौला खल आने वाले दिनों में 3800 से लेकर 4000 तक की भी लेवल दिखाता नजर आ सकता है अगर शांदार बड़त रही और अगर डिमांड बहुती ज़ादा देखने को मिली तो हो सकता है कि 4000 के भी उपर बिनौला खल की कीमता वाइदा बजार में निकल जाए 4000 का भी आखड़ा पार कर जाएं तो कोई ज़ादा बड़ी बात नहीं होगी बिनौला खल में ओवरॉल तेजी का ही रुजान है यहांसा बात करेंगर मसालों की तो मसालों में देख रहे हैं कि धनिये का अप्रेल वाइदा 10,094 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है आदे फीजदी की तेजी के साथ हम देख रहे हैं कि धनिये की कीमतों में काफी ठीक ठाक तेजी बंती नजर आ रही है धनिये में हमने पहले एक सीमी दैर में कारुवार देखा था 9,000 के उपर फिर हमने देखा अचानक से 10,000 के भी पार निकला दनी की किमतों में लगातार देख रहे हैं के बाद एक तेजी बनती नज़र आ रही है हाला कि वैदावाजार में उठाबटक जारी रहती है तेजी के बाद मंदी भी जरूर बनती है वैदावाजार का नियम है लेकिन अगर fundamentally बात की जाए तो fundamentally धनिया का जो रुजहान है वो तेजी की ही ओर है दरसल इस बार धनिया की जो pipeline है खाली है उतपादन इतना देखने को नहीं मिला है क्योंकि बुवाई भी घटी है मुख्य उतपाद अगराज जो में धनिया की बुवाई में कमी देखने को मिली है pipeline पहले से ही खाली थी धनिया की shortage पहले से ही देखने को मिली थी और जो पुराना stock था जिसे carry forward और carry over stock कहा जाता है वो भी बहुती ना के बरावर है या फिर ऐसा कहा सकते हैं कि है ही नहीं जिसकी वज़ा से धनिया की shortage हो देखने को मिल रही है और उसी की वज़ा से हम देख रहे हैं कि धनिया की जो कीमते हैं यहां से बता रहे हैं कि धनिया अभी 12,000 तक की भी लेवस दिखाता नजर आ सकता है साल 2022 में मसालो में धनिया काफी शांदा रिटन देता नजर आ सकता है धनिये की कीमतों में आगे अभी और तेजी देखने को मिल सकती है चाय वयादा हो चाय हाजीरो एक्सपर्ट्स ने हाजिर कारुबारियों के लिए ये सला दे रखिये अभी हाल फिलाल में की जो हाजिर कारुबारी हैं अभी कुछ तेजी में अपना माल निकालने बाकी थोड़ा माल अपने लिए आगे की अच्छी तेजी के लिए बचा की भी रखें जिससे की जादा तेजी में भी माल को निकाला जा सके और अच्छ मुनाफ़ा कमा के चला जा सके यह से बात करें अगर जीरे की तो जीरे का मार्च वाइदा देख रहे हैं 18,075 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है हमने जीरे को 16,000 के उपर ट्रेड करते नजर आ रहे हैं आपको बता देए कि जीरे की जो फंडमेंटल्स हैं ठीक ठाक हैं अब export demand जीरे की pick up होने की बाते कही जा रहे हैं market के अंदर ऐसे sentiments बनते नजर आ रहे हैं कि अब जीरे की जो export demand है यानि कि जो निर्यात मांग है वो थोड़ी pick up होती नजर आ सकती है जीरे की निर्यात मांग में थोड़ी बढ़ोतरी हो सकती है यूरोपियो देशों से और जो खाड़ी देश है वहां से जीरे की जो export demand है वो निगल सकती है और अगर pick up होती है demand तो ज बता दें कि अभी शादी ब्या का सीजन चल रहा है भारत में, हाला कि कोरोना की वज़ा से पावंदियां भी देखने को मिल रही है, जिसकी वज़ा से डिमार्ड में भी थोड़ी बहुत उठापटक देखने को मिल रही है अभी, लेकिन अभी ऐसा कोई लोगडाउन वाली स् जादा लोग इखटे होने से मसाल की जो डिमांड है वो थोड़ी बढ़ जाए, दूसरा आगे अभी होली भी है, मार्च में होली आती है, रमजान का महीना भी रहता है, तो खाड़ी देशों से यरोपिय देशों से भारती मसाल की जो मांग है अच्छी खासी देखने को मि हाल फिलाल में ऐसी अटकले लगाई जा रही है, अब बाकी कोरोना की केसे पर डिपेंड करता है कि आगे इन फ्यूचर कोरोना की केसे कैसे रहते हैं, लॉग डॉण लगता है, नहीं लगता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट की गतीवी दिया कैसी रहती हैं लॉग डॉण के इस पर भी काफी मैटर करता है, यह से मसाल हुए जो यूटन सबसे जादा यूटन लिया है, वो लिया है हल्दी ने, हल्दी ने इस बार सारे की सारे एक्सपर्स को काफी जादा सर्प्राइस किया है क्योंकि हल्दी का जो उतपादन है, उतपादन का अनुमान था पहले ज टौक्त हल्दी का वो भी ठीक ठाक ही था लेकिन जो नई हल्दी की जो फसलें थी वो अब यहाँ पे दक्षिन भारत में बड़े पैमाने पर बे मौसम बरसात की वज़ा से खराब होती नजर आई हैं लगबग 40-50 फीजदी हल्दी की जो फसलें हैं वो खराब होती नजर हाला कि आज करेक्शन भी बनती नजर आई है उपरी सतरों से प्रॉफिट बुकिंग बन रही है मुनाफ़ा वो सुली थोड़ी बनती नजर आई है लगबग 40-50 फीजदी की मुनाफ़ा वो सुली है लेकिन हल्दी में भी जानकर अब यहां से तेजी का ही अनुमान लगा रही है कि हल्दी में भी आगे यहां से तेजी बनती नजर आईगी पहले एक्सपर्स का यह मानना था कि हल्दी में कोई जादा खास तेजी बनती नजर नहीं आएगी सारे एक्सपर्स ने हल्दी में गिरावट का नुमान लगा था लेकिन अब जो फंडामेंटल्स चेंज हुए हैं fundamentals के अंदर changes आई हैं अब उसको देखते हैं उसके मद्दे नजर जितने भी experts हम बता रहे हैं कि हल्दी की कीमतों में आगे जाके तेजी देखने को मिल सकती है अभी 10,200 पर ट्रेड करती नजर आ रही है दीर दीर हल्दी तेजी की और जाती नजर ज़रूर आएगी तो overall रुजहान मसालों में साल 2022 में तेजी का ही रहने वाला है साल 2022 मसालों के लिए ही रहने वाला है तो मसाला कारोबारियों के लिए साल 2022 काफी शांदार मुनाफ़ा के साथ देखने को मिल सकता है यह से बात करें अगर अब गवार कॉंपलेक्स की तो देखने की गवार गम का फरवरी वाइदा 11,666 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है देखने की गवार गम के फरवरी वाइदा के अंदर 3,669 की कैरेक्शन मंदी नजर आ रही है और गवार सीड के फरवरी वाइदा देखने की बासर सो आठावन पर ट्रेड करता नजर आ रहा है ठीक ठाक तेजी बनती देखी थी लेकिन सुबा जैसी सेकिंड हाफ हुआ गवार गम और गवासीर में जो करेक्शन है वो थोड़ी हावी होनी स्टार्ट हो गई शुरू हो गई हमने गवार गम को इस कारवारी सब्सक्राइब 12000 के उपर ट्रेड करते देखा है और गवासीर कि जो कीमते हैं वो उतनी उठती नजर आ जाए यह अभी जो खरिदारी देखने को मिली है अभी ये कुछ एक्सपर्स का कहना है सारे एक्सपर्स ऐसा नहीं बता रहे हैं कि गवार गम हो गवासीर में गिरावट ही रहेगी लेकिन कुछ एक्सपर्स की यह ऐसा मानना भी ह कि गवार गम और गवासीर्स में ये जो तेजी देखने को मिल रही है टेकनिकली बनाई जारी है फंडामेंटली तेजी इतनी देखने को नहीं मिल सकती अगर फंडामेंटल के आधार पर देखा जाए हाला कि उत्पादन गम है उत्पादन गम बताया जा रहा है गवार गम का लेकिन उसके भी मद्दे नजर और डिमांड को भी देखते वे गवार गम और गवासीर में इतनी जादा तेजी बंती नजर नहीं आ सकती है यह जो तेजी है यह टेक्निकली बंती नजर आ रही है आने वाला कारोबारी सब्ता थोड़ा ऐसी रेंज वाला रहे निचले इस तर और भी देखने को मिल जाएं गवार गम और गवा सीर के अंदर यह से बात करेंगा सोयबीन की तो सोयबीन का फरवरी बादा देख रहे हैं कि 6355 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है आदे फीजदी की करेक्शन के साथ सोईबीन देख रहे हैं रेंजवाउंड देखने को मुल रहे हैं सोईबीन के साथ साथ अगर बात कीजाए अगर अन्य खादे तेलों की बाकी खादे तेलों की तो दूसरे एडिबल ओल्स में भी देख रहे हैं कि एक हलकी सी गिरावट बनती नजर आई है दिरसर चुनाव आने वाले हैं सरकार भी नहीं चाहती है कि जो आम जनता है सरकार को महंगाई को लेकर कोसे या फिर महंगाई को लेकर वोटों में कमी देखने को मिले जिसकी वज़ासे हमने खादे तेलों की कीमतों में कमी आते वे देखिये सरकार की परियासों का ही नतीजा है कि अभी हाल फिलाल में जितने भी बड़ी-बड़ी कमपनी थी खादे टेलो Q2 चाहे सोयवीं का टेलो सब में हमने कमी कंई आते वे देखिए लेकिन पहले के मुकावले जो कीमते हैं अभी भी कम देखने को नहीं मिली है, हाला कि साल 2021 में सरसो का रिकॉर्ड उत्पादन बताया जा रहा था और हमने रिकॉर्ड उत्पादन होता हुआ भी देखा, लेकिन तब भी खादे तेल की जो कीमते हैं कम होती नजर नहीं आई, महाद से बात करें सोयवीन की तो सोयवीन में हम देख रहे हैं कि भारत में पहले तो सोपा ने कहा था कि 119 लाग टन का पिछले साल के मुकाबल यानि कि साल 2021 में सोपा ने जब सर्वे किया था सोयवीन का तो उत्पादन का नुमान दिया था कि लगवग 119 लाग टन के आसपास सोयवीन रह सकती है और 14-15 फीजदी साल 2020 के मुकाबले साल 2021 में तेजी रह सकती है सोयवीन के उत्पादन में लेकिन अब सोपन ने वो भी आंखडा घटा दिया है 112-113 लाग टन का कर दिया है और 8 इसके मुकाबले साल 2021-22 के सोयवीन के उत्पादन में 8 फीजदी की बड़ोतरी देखने को मिल सकती है लेकिन अभी भी देख रहे हैं कि सोयवीन की जो उपलबदता है मंडियों के अंदर काफी कम देखने को मिले है जिसकी वज़ा से जो पूरे आकड़े हैं उन पर एक पि अर्जेंटीना के सोयवीन का जो उत्पादन है वो वैश्वीक सोयवीन के उत्पादन में काफी महत्तपूर्ण स्थिती रखता है यानि महत्तपूर्ण स्थान रखता है ऐसा इसलिए क्योंकि अर्जेंटीना और ब्राजील सोयवीन के मुख्य उत्पादक देशों में से और निर्यातक देशों में से भी अगर ब्राजील और अर्जेंटीना में सोयवीन का उत्पादन कम जादा रहता है तो उसका असर पूरे ही वैश्विक सोयवीन की सप्लाई पर पड़ता नजर आता है और फिर वही सोयवीन की आगे कीमतों को निर्धारित करते हैं हमने देखा था कि साल 2020-21 में ब्राजील और अर्जेंटीना के सोयवीन की उत्पादन की जो हिस्सेदारी थी वो गलोबल सोयवीन के उत्पादन में यानि की वैश्विक सोयवीन में लगबग आधी रही थी तो इसी बात से अनुमान लगाया जा सकता है कि इस बार जो वय ब्राजील और अर्जेंटीना में सोयवीन के उत्तपादन में कट flatterती जो की गई है वह सोयवीन की कीमतों में आगे मढदी लाए गी या तेजी लाएगी यह इस पर भी डिपेंड करेगा कि आगे मौसं कैसा रहता है क्योंकि ब्राजील और अर्जेंटीना में अभी करे ब्राजील और अर्जन्टीना में बारिश का भी अनुमान लगाए जा रहा है कि ब्राजील और अर्जन्टीना में आने वाले कुछ दिनों में बारिश भी देखने को मिल सकती है तो यानि कि लगवक एक बहीने के अंदर अंदर सोयबीन की जो पिक्चर Kyle है वह क्लियर होती न जादा रह सकता है अगर कम रहती है तो उत्पाधन घड सकता है उसके भी जानकारी आपको आगे देते रहेंगे जैसे वहाँ पे आखड़ें साफ हो जाते हैं और बारिश की स्थिती का पता चलता है वैसे भी सुईवीन की विदेशों के बारे में बताते रहेंगी विदेश भारत में किसानों ने सोयबीन को स्टॉक करके अभी भी रखा हुआ है भारती किसानों को उमीद है कि आगे जाके सोयबीन की कीमतों में तेजी देखने को मिल सकती है और इसी उमीद में किसानों ने अभी भी सोयबीन को स्टॉक करके रखा हुआ है तो ये था एक छोटा सा क्रिशी फसल बजार का अपडेट की हफ़ते के आखरी कारुबारी दिन शाम के कारुबारी सर्थ में किस क्रिशी फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी बंदी नजर आ रही है और उस पर हमारे एक्सपर्ड्स की क्या राय थी फिलाल बजार की चाल में अभी के लिवस्त नहीं मुझे दीजिये अजाजत नमस्कार